गुड मॉर्निंग, उम्मीद है आप लोग अच्छे होंगे। आज हम लोग सिंगल स्टेज centrifugal pump को dismantle करेंगे, असेंबल करेंगे और ढेर सारी नॉलेज हासिल करेंगे। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें एंड वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। सबसे पहले परमिट इशू कराएँगे, उसके बाद लॉग आउट टैग आउट कर लेंगे सब स्टेशन से भी और फील्ड से भी स्विच को ऑफ कर लेंगे। उसके बाद सक्शन और डिस्चार्ज लाइन में जो वाल्व है उसे क्लोज कर लेंगे, आइसोलेट कर देंगे और उसके बाद जो है क्रूड को ड्रेन कर देंगे। क्रूड ड्रेन करने के बाद इस लाइन में पानी फिल करेंगे और अच्छी तरह से लाइन को क्लीन कर लेंगे और उसके बाद नाइट्रोजन भरेंगे, नाइट्रोजन से फिर जो है इसको क्लीन करेंगे और उसके बाद बैरियर फ्लूइड हम लोग निकालेंगे, यानी मैकेनिकल सील को जो लुब्रिकेशन के लिए फ्लूइड दिया जाता है उस फ्लूइड को ड्रेन कर लेंगे, निकाल देंगे। उसके बाद बैरिंग ऑयल जो डाला जाता है, बैरिंग में जो लुब्रिकेशन के लिए ऑयल डाला जाता है उसे निकालेंगे और उसके बाद हम लोग कपलिंग स्पेसर को निकाल लेंगे। कपलिंग स्पेसर निकालते समय एक चीज़ का आपको ध्यान देना होता है कि मार्क कर लें अच्छी तरह से स्पेसर में, ताकि इंस्टॉल करने में आपको आसानी हो। और अब हम लोग सील ऑयल लाइन को निकालेंगे, यानी सील में जो पाइप लुब्रिकेशन के लिए लगाया जाता है उसको निकाल लेंगे और उसके बाद केसिंग का बोल्ट जो है वो लूज करेंगे। और सिंगल आई से जो है pump को लिफ्टिंग के लिए बांध लेंगे और इस तरह से आप देख सकते हैं केसिंग से pump को अलग कर लेंगे। सिंगल बेल्ट मारने से आसानी से जो है लिफ्ट हो जाता है बैलेंस के साथ। और उसके बाद pump को केसिंग से अलग कर लेंगे। और ये है इम्पेलर वियर रिंग जो केसिंग में भी लगी हुई है इस pump में, कहीं कहीं पे दोनों जगह पे होती है इम्पेलर वियर रिंग और कहीं कहीं पे सिर्फ इम्पेलर में होती है। यहाँ पे दोनों जगह पे है। यहाँ पे आप देख सकते हैं केसिंग में भी जो है वियर रिंग लगी हुई है, ये देख सकते हैं आप। बॉटम साइड में ड्रेन पॉइंट है, सामने से इनलेट है pump का और टॉप साइड से आउटलेट है।
और अब हम लोग जो है बैक क्लियरेंस चेक कर लेंगे। Impeller surround and stuffing box, crown wear plate जिसे कहते हैं, उसके बीच में एज पर डिज़ाइन जो है वो दिया रहता है आपको कि क्लियरेंस कितना होना चाहिए, तो जस्ट वेरीफाई कर लेना है। और उसके बाद इम्पेलर का लॉक नट लूज करने के लिए कपलिंग की तरफ से पहले इसको होल्ड करते हैं कपलिंग की तरफ से, उसके बाद उसके बाद जो है इस बोल्ट को हम लोग खोल लेते हैं, इस लॉक नट को। छोटा बोल्ट होता है, पहले छोटा बोल्ट खोल लेते हैं, लॉक नट के ऊपर एक लॉक होता है। उसके बाद हम लोग जो है ये लॉक नट को खोल लेते हैं। ये रहा लॉक नट, और इस लॉक नट को लॉक करने के लिए एक और एल एन बोल्ट दिया होता है, उससे इसको भी लॉक करके रखा जाता है ताकि लॉक नट भी ना खुले। यहाँ पे देख सकते हैं आप छोटा बोल्ट, और ये इम्पेलर है, क्लोज टाइप इम्पेलर। इम्पेलर तीन टाइप के होते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं आप वेयर रिंग लगी हुई है, close impeller, semi close impeller और ओपन इम्पेलर, थ्री टाइप होते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरह का व्यू है। इम्पेलर को निकाल लेने के बाद यहाँ पर एक की है इम्पेलर को लॉक करने के लिए, और ये रही की, और ये जो है दूसरा वाला पीस। और अब हम लोग पंप को वर्टिकल पोजीशन में खड़ा कर लेंगे। यहाँ पे थोड़ा सा केयर करने की ज़रूरत है, बॉटम साइड में शाफ्ट में थ्रेड है वो डैमेज ना हो। और उसके बाद वर्टिकल पोजीशन में इस तरह से इसको खड़ा कर लेंगे। खड़ा करने के बाद मैकेनिकल सील का जो असेंबली फिक्सर होता है उसको टर्न कर लेंगे लूज करके, और मैकेनिकल सील स्लीव को लॉक कर लेंगे चारों तरफ से। उसके बाद जो है सेट स्क्रू को लूज करेंगे, यहाँ पे जितना भी सेट स्क्रू है उसको लूज कर देंगे। और उसके बाद जो है ये चार बोल्ट हैं, इनको लूज कर लेंगे। और चारों बोल्ट लूज करने के बाद यहाँ पे जैक दिया हुआ है, थोड़ा थोड़ा जैक कर लेंगे। और उसके बाद जो है बेयरिंग एंड बेयरिंग हाउसिंग को अलग कर लेंगे स्टफिंग बॉक्स से, और शाफ्ट भी इसके साथ अलग हो जाएगा। यहाँ पे एक्चुअली हम लोग का जो प्रॉब्लम है वो मैकेनिकल सील से ही है, जिसकी वजह से लास्ट वीडियो में मैंने आपको दिखाया कि मैकेनिकल सील को हम लोगों ने overhauling किया। यहाँ पे डबल मैकेनिकल सील है कार्ट्रिज टाइप की, तो आप मेरी चैनल पे जाकर लास्ट वीडियो वॉच कर सकते हैं, उसमें आपको मैकेनिकल सील के बारे में डिटेल मिल जाएगा। और यहाँ पे स्टफिंग बॉक्स और मैकेनिकल सील जो है बच गया, और bearing housing, bearing and shaft जो है वो अलग हो गया। अब हम लोग यहाँ पे मैकेनिकल सील को हल्का सा जैक करेंगे बोल्ट लूज करने के बाद, और मैकेनिकल सील को स्टफिंग बॉक्स से अलग कर लेंगे। ये मैकेनिकल सील है और जो बॉटम साइड में बचा हुआ है इसको स्टफिंग बॉक्स बोलते हैं। ये स्टफिंग बॉक्स है, इस तरह से इसको अलग कर लेंगे। और ये है मैकेनिकल सील जो पंप साइड के एरिया से जो है हमारा लीकेज है हल्का सा, जिसकी वजह से सील ऑयल का प्रेशर जो है कंटिन्यू रिड्यूस हो रहा है, यानी कम होता जा रहा है। तो सील लीकेज का जो कॉज होता है उसमें एक शाफ्ट बैंड भी होता है। तो यहाँ पे हम लोग शाफ्ट को चेक कर लेंगे रन आउट करके कि बैंड तो नहीं है। और शाफ्ट का जो रन आउट दिया हुआ है वेंडर की तरफ से वो टू थाउ है यहाँ पे, यानी टू थाउ तक एक्सेप्टेड है, यानी पॉइंट जीरो फाइव एम एम तक जो है एक्सेप्टेड है शाफ्ट रन आउट। लेकिन यहाँ पे जो हम लोग इसको रोटेट करके देख रहे हैं, इस तरह से डायल गेज लगा लेते हैं और ज़ीरो पर सेट करके शाफ्ट को 360 डिग्री रोटेट कर लेते हैं। और यहाँ पर जो हमारा रन आउट है वो ओनली पॉइंट ज़ीरो टू एम एम है। और ये है स्टफिंग बॉक्स, इसको अच्छी तरह से क्लीन कर लेंगे। मैकेनिकल सील को हम लोगों ने जो overhauling किया वो अलग से एक वीडियो बनाया है जिसको आप वॉच कर सकते हैं। यहाँ पे मैकेनिकल सील को हम लोग इंस्टॉल कर लेंगे और इसमें जो चार बोल्ट हैं, हाँ, मैकेनिकल सील इंस्टॉल करने टाइम आपको ध्यान रखना है, मार्क करके ही निकाला जाता है मैकेनिकल सील और मार्क करके ही इंस्टॉल किया जाता है, नहीं तो इनलेट की जगह पे आपका आउटलेट हो जाएगा। सील लुब्रिकेशन का जो इनलेट है उसकी जगह पे आपका आउटलेट हो जाएगा, आउटलेट की जगह पे इनलेट हो जाएगा। इसके लिए मार्क करके ही आपको इंस्टॉल करना है। मैकेनिकल सील निकालने टाइम जो है आपको केयर करना है, मार्किंग कर लेना है और उसके बाद इस तरह से जो है इसे इंस्टॉल करके स्टफिंग बॉक्स का बोल्ट को इक्वल टाइट अच्छी तरह से क्लीन करके शाफ्ट की को इंस्टॉल करेंगे। और इसके बाद इम्पेलर इंस्टॉल करेंगे। इस तरह से यहाँ पे आप देख सकते हैं व्यू। और इसके बाद आप जो है इम्पेलर इंस्टॉल कर लेंगे। इम्पेलर इंस्टॉल करने के बाद लॉक टाइट लगाकर लॉक नट लगाएंगे और लॉक नट को टाइट कर लेंगे। कपलिंग को होल्ड करेंगे एक साइड से और उसके बाद ही जो है आप लॉक नट को जो है टाइट कर सकते हैं। तो यहाँ पे होल्ड कर लेंगे और उसके बाद टाइट कर देंगे। और लॉक नट को लॉक करने के लिए एक एलन बोल्ट दिया है जिसमें भी लॉक टाइट लगा के इसको भी टाइट कर लेंगे। इसका थ्रेड अपोजिट साइड है, यानी उल्टा थ्रेड है इसका, इसको भी टाइट कर लेंगे।
ताकि लॉक नट ओपन ना हो। उसके बाद बैक क्लियरेंस चेक कर लेंगे। और उसके बाद इम्पेलर को इस तरह घुमा कर देख लेंगे फ्री रोटेट हो रहा है या नहीं हो रहा है। और उसके बाद केसिंग को अच्छी तरह से क्लीन कर लेंगे, यहाँ पे देख लेंगे। और उसके बाद यहाँ पे स्पायरल वुड गैस्केट है जिसे इंस्टॉल कर लिया जाता है। इंस्टॉल करने के बाद pump को केसिंग के, के केसिंग में इंस्टॉल कर लेंगे और बोल्ट लगा देंगे। बोल्ट लगाने के बाद इक्वली बोल्ट को टाइट करेंगे डायगोनल में और टॉर्क कर लेंगे। टॉर्क कर लेने के बाद मैकेनिकल सील का जो सेट रिंग है उसका ग्रेव स्क्रू को शाफ्ट के साथ बराबर टाइट कर लेंगे लॉक टाइट लगाकर। और उसके बाद असेंबली फिक्सर को इस तरह से टर्न कर लेंगे, क्योंकि पंप रनिंग के पोजीशन में असेंबली फिक्सर ऐसा रहता है। और जब पंप से मैकेनिकल सील को निकाला या इंस्टॉल किया जाता है उस टाइम में इस फिक्सर से स्लीव को लॉक कर दिया जाता है चारों तरफ से। इस तरह से लॉक करके ही सील को निकाला या इंस्टॉल किया जाता है। और इंस्टॉल कर लेने के बाद वापस इसको अपोजिट घुमा दिया जाता है। रनिंग पोजीशन में ये असेंबली फिक्सर प्लेट जो है अपोजिट साइड रहती है। Thanks for watching video.
If you're leaving, baby, let me down slowly.